Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Maths के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जितने भी क्वेश्चन आज की वीडियो में कराऊंगा सभी क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चन है। और मैं आपको बता दूं, मैं गणित के वीडियो पार्ट वाइज बना रहा हूं। यदि आपने कोई भी पार्ट नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप देखेंगे तो Maths गणित पार्ट के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उसमें जितने वीडियो पार्ट वाइज बनाए हैं सभी वीडियो आपको मिल जाएंगे, वहाँ से देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है तथा इनका लघुत्तम समापवर्तक चौरासी है, तो इनमें सबसे बड़ी संख्या क्या है। ठीक है, देखिए लघुत्तम समापवर्तक, लघुत्तम समापवर्तक का मतलब क्या है, L.C.M. ठीक है, L.C.M कितना है, चौरासी। ठीक है, अब क्या कह रहा है, दो संख्याओं का अनुपात, दो संख्याएं कोई भी, ठीक है, उनका अनुपात कितना दे रखा है, तीन अनुपात चार। तो दो संख्याएं, ये पहली संख्या हो गई और ये आपकी दूसरी संख्या होगी। ठीक है, इनका अनुपात कितना दे रखा है, तीन अनुपात चार, तो इनका अनुपात लिख लो तीन अनुपात चार। क्लियर है, लिख लिया। अब इनका L.C.M कितना दे रखा है, चौरासी। L.C.M कितना दे रखा है दोस्तों, चौरासी दे रखा है। ठीक है, मैं आपको एक चीज क्लियर करा दूं, जब आपको L.C.M दिया जाता है तो अनुपातों का भी L.C.M लेते हैं, योग दिया जाता है तो अनुपातों का भी योग करते हैं, और अंतर दिया जाता है तो अनुपातों का भी अंतर करते हैं। क्लियर है दोस्तों बात। अब देखिए यहाँ पर L.C.M दिया है तो अनुपातों का भी L.C.M निकाल लो। अनुपातों का तीन और चार का L.C.M कितना आएगा, तीन और चार का L.C.M आएगा दोस्तों बारह। ठीक है, अब देखिए मैं आपको बताऊं, कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्हें L.C.M लेना नहीं आता है। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं, मैंने L.C.M की सुपर फास्ट ट्रिक बनाई हुई है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप L.C.M लेना सीख जाएंगे। ठीक है, कितनी भी बड़ी संख्या हो, कितनी भी छोटी संख्या हो, सम संख्या हो चाहे विषम संख्या हो, आप L.C.M निकाल लेंगे दो से तीन सेकंड में। ठीक है, सुपर फास्ट ट्रिक से वीडियो बनाया हुआ है। अब देखिए इनका कितना आ गया L.C.M, बारह आ गया, तो इस बारह से इस चौरासी में आप डिवाइड दे देंगे। ठीक है, कितनी हो जाएगा, ये हो जाएगा बारह सत्ते चौरासी, सात बारह आपका चला गया। अब देखिए करना क्या है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, बड़ी संख्या क्या है, तो जो अनुपात में बड़ा होगा वही संख्या बड़ी होगी। अनुपात में क्या बड़ा है, चार, तो चार से मल्टीप्लाई कर दो, सात चौके कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। तो आपका देखिए आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। यदि छोटी संख्या पूछ लेता तो अनुपात में जो छोटा है वही आपका आंसर हो जाता, तो सात या इक्कीस हो जाता। ठीक है, तो छोटी संख्या क्या हो जाती, इक्कीस। कभी कभी क्या करता है, दोनों का योग पूछ लेता है, छोटी संख्या बड़ी संख्या का योग, तो इनका योग कर दो आप, इक्कीस और अट्ठाईस को प्लस कर दो, इक्कीस अट्ठाईस को प्लस करेंगे कितना हो जाएगा, फोर्टी नाइन हो जाएगा। क्लियर है। और या अंतर पूछ ले तो दोनों का अंतर कर दो। क्लियर दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट नहीं होगा। L.C.M की वीडियो बनाई हुई है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है दोस्तों, वहां से आप L.C.M का वीडियो देख लेना, उसके बाद आप L.C.M निकालना सीख जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक 48 है, यदि वे संख्याएं दो अनुपात तीन के अनुपात में हैं तो उन संख्याओं का योग कितना होगा। SSC MTS में पूछा गया क्वेश्चन है। देखिए दो संख्याएं यहाँ भी, तो दो संख्या, एक पहली संख्या ये हो गई, ये आपकी दूसरी संख्या होगी, ठीक है। अब इनका अनुपात भी आपको दे रखा है दो अनुपात तीन, तो अनुपात लिख लो, दो अनुपात तीन दे रखा है। यहाँ भी आपको क्या दिया गया है, लघुत्तम समापवर्तक मतलब L.C.M दिया गया है। L.C.M दोस्तों यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, L.C.M दिया गया है 48। जब आपको L.C.M दिया गया है तो क्या करेंगे, अनुपातों का भी L.C.M निकाल लेंगे। क्लियर दोस्तों, अनुपातों का भी L.C.M निकाल लेंगे। तो दो और तीन का L.C.M कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। क्लियर है, दो और तीन का L.C.M छः हो जाएगा। दोस्तों मैं फिर से कह रहा हूं, आपको L.C.M निकालना नहीं आता है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको L.C.M निकालने का वीडियो का लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो वीडियो खुल जाएगा, L.C.M निकालने का वीडियो वहां से देख के आप सीख जाएंगे। ठीक है दोस्तों, L.C.M कैसे निकालते हैं। तो इस छः से इस 48 में डिवाइड कर दो। ठीक है दोस्तों, तो ये कितनी वाली कट जाएगा, छः अट्ठे अड़तालीस, आठ बार कट जाएगा। क्लियर है, क्या पूछा है, उन संख्याओं का योग कितना होगा। तो इसको आप हल कर लो, इसको भी दोनों का योग कर लो। छः तिहाई कितना हो जाएगा, आठ तिहाई, आठ का तीन से मल्टीप्लाई कर दो चौबीस हो जाएगा, क्योंकि योग पूछा है। आठ दूनी सोलह हो जाएगा। तो दोनों संख्या निकालनी छोटी बड़ी, योग पूछा है ना, तो दोनों को प्लस कर दो, आपका योग निकल के आ जाएगा। सोलह और चौबीस कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। यही दोस्तों क्या है आपका योग, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब योग की जगह यदि अंतर पूछ लेता तो इनका अंतर कर देते, ज़्यादा में से कम को घटा देते हैं। अंतर के लिए क्या करते हैं, ज़्यादा में से कम को घटा देंगे तो चौबीस में से सोलह चला जाएगा, कितना बचेगा, आठ बचेगा, तो आठ आपका आंसर आ जाएगा यदि अंतर पूछा जाएगा तो। यदि छोटी संख्या पूछी जाती तो सोलह आंसर, बड़ी पूछी जाती तो चौबीस आपका आंसर हो जाता। ठीक है दोस्तों, यदि दोनों का मल्टीपल पूछ लिया जाए, यदि दोनों का गुणनफल पूछ लिया जाए तो इन दोनों को आप गुणा कर दो। ठीक है दोस्तों, गुणनफल निकल के आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका दो बट्टे तीन, चार बट्टे नौ, पाँच बट्टे छः का L.C.M है। L.C.M क्या है ये आपसे पूछा गया है। ठीक है, अब SSC टेन प्लस टू दो हज़ार पंद्रह में ये क्वेश्चन आया था। ठीक है, और इसको आप जब देखेंगे तो बहुत जल्दी सॉल्व कर देंगे जब आप इसे एक बार देख लेंगे। ठीक है, देखिए मैं आपको बता दूं, जब L.C.M पूछा जाएगा तो ऊपर वाली संख्याओं को आपको L.C.M निकालना है, जब एचसीएफ पूछा जाएगा तो ऊपर वाली संख्याओं का एचसीएफ निकालना है। ठीक है दोस्तों, बात क्लियर होगी। जो पूछा जाए वो आप ऊपर वाली संख्या का निकालेंगे। ठीक है, तो आपको देखिए L.C.M पूछा गया है तो ऊपर वाली संख्या को आप L.C.M निकाल लो। ऊपर वाली संख्या क्या है, दो, चार, पाँच, ठीक है। इनका L.C.M. निकाल लीजिए, कितना हो जाएगा, इनका L.C.M. आपका बीस हो जाएगा, ठीक है। L.C.M. कितना हो गया, बीस। अब क्या करना है, नीचे वाली संख्याओं का एचसीएफ निकालेंगे, ठीक है। जो पूछा जाएगा उसे ऊपर निकालेंगे, ठीक है। यदि L.C.M. पूछा गया है तो ऊपर L.C.M, नीचे एचसीएफ। एचसीएफ पूछा जाएगा तो ऊपर एचसीएफ निकालना है, नीचे L.C.M, ठीक है। अब यहाँ पर एचसीएफ निकाल दो, तीन नौ छः, तीन नौ छः का एचसीएफ क्या होगा, एचसीएफ क्या होगा वो दोस्तों, वह छोटी से छोटी संख्या जो सबको विभाजित कर दे। तो इन तीनों में छोटी संख्या क्या है, देखिए तीन है, तीन नौ को भी विभाजित कर रही है, छः को भी विभाजित कर रही है, तो आपका एचसीएफ कितना हो गया, तीन। क्लियर है। तो बीस बट्टे तीन, ये कितना हो गया, बीस बट्टे तीन हो गया। इधर लिख देता हूँ बीस बट्टे तीन। अब देखिए बीस बट्टे तीन किस ऑप्शन में है, तो बी ऑप्शन में है, यही क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों। तो देखिए कैसे करते हैं, L.C.M. पूछा गया है तो ऊपर वाली संख्या का L.C.M. निकाल लो, नीचे वाली का एचसीएफ, मतलब जो पूछते हैं वो ऊपर वाली संख्या का आपको निकालना है। यदि यहाँ पर एचसीएफ पूछा जाता तो ऊपर वाली संख्या का एचसीएफ निकालते, नीचे वाली संख्या का L.C.M. क्लियर है दोस्तों। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका one three five seven nine, ये डॉट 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 जो जा रहा है फोर्टी सेवन फोर्टी नाइन, इन संख्याओं का औसत क्या है, ठीक है। औसत पूछा गया है, SSC जीडी में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, ऐसा क्वेश्चन है जब आप देखेंगे तो आप क्या करेंगे, उसमें अंतर देखेंगे, अंतर समान है कि नहीं। एक और तीन में कितने का अंतर, दो, तीन और पाँच में दो का अंतर, पाँच और सात में दो का अंतर, सात और नौ में दो का अंतर, मतलब आपका अंतर समान होना चाहिए, ठीक है। तो अंतर आपका यहाँ पर समान है। जब अंतर समान है तो क्या ट्रिक है आपकी, जो फर्स्ट वाली संख्या है उसे लिखेंगे, लिख लिया, प्लस जो अंत वाली संख्या है उसे लिखेंगे, अंत वाली क्या है फोर्टी नाइन, क्लियर है। और इसको कर दीजिए आप दो से डिवाइड, बस आपका आंसर आ गया। वन और फोर्टी नाइन कितना हो जाएगा फिफ्टी, और इसे करेंगे आप दो से डिवाइड तो ट्वेंटी फाइव क्या है आपका आंसर, दो से डिवाइड कर दिया ट्वेंटी फाइव आपका आंसर है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो इसे करने में कितना टाइम लगेगा आपको, दो सेकेंड, दो सेकेंड में आप समझ जाएंगे। और मैं आपको बता दूं, इस तरह के क्वेश्चन का मैंने एक वीडियो अलग से बनाया हुआ है जिसमें सभी टाइप के क्वेश्चन कराए हैं इस टाइप के, ठीक है। सभी टाइप के क्वेश्चन जितने भी टाइप इसमें बनते हैं सभी टाइप के क्वेश्चन कराए हैं उस वीडियो में। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दिया है, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन होते हैं सब आपके क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों इस टाइप के वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और L.C.M. का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, दोनों वीडियो आप देख लेना, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है आपका, यदि 35 आदमी किसी कार्य को 8 दिन में पूरा कर सकते हैं तो कितने आदमी उसी कार्य को 10 दिन में पूरा कर सकते हैं? ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन SSC CGL 2016 का क्वेश्चन है। और देखिए क्या कह रहा है, 35 आदमी किसी काम को 8 दिन में कर रहे हैं, ठीक है, और कितने आदमी उसी काम को 10 दिन में करेंगे? आदमी आपको पता करना है कितने आदमी करेंगे। ठीक है, देखिए कितने आदमी दे रखे हैं, यहाँ पर दे रखे हैं 35 आदमी। कितने दिन में कर रहे हैं काम को? 8 दिन में कर रहे हैं। क्लियर होगी, इक्वल। ठीक है, अब यहाँ पर कितने आदमी कर रहे हैं नहीं पता है तो उसकी जगह आप एक्स रख लेंगे, मल्टीप्लाई कितने दिन में कर रहा है, 10 दिन में, तो 10 लिख लीजिए आप। यहाँ तक बात क्लियर है। आप देखिए, आप इसे 5 से काटेंगे तो ये 2 बार कटेगा और इसे 5 से काटेंगे तो ये 7 बार कटेगा। क्लियर दोस्तों यहाँ तक बात। अब इसे आप 2 से काटेंगे 8 को तो ये 4 बार कट जाएगा, ये 2 से 8 4 बार कट जाएगा, तो इधर 4 बचा और 7 बचा, बीच में मल्टीप्लाई, तो दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, 7 चौके कितना हो जाएगा, 28 हो जाएगा, बराबर इधर क्या बचा आपका, एक्स बचा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई है दोस्तों, 28 आई है। तो इसका मतलब कितने आदमी उस काम को 10 दिन में कर पाएंगे, 28 आदमी उस काम को 10 दिन में कर पाएंगे। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, 28 आदमी। यही क्या है दोस्तों आपका सही आंसर है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया है। यदि कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बता देना। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।